Angiogram तो आपको डाउट के कारण, वो तो ये मान के चलो कि एंजियोप्लास्टी करवानी है कि नहीं करवानी, उसके लिए टेस्ट कर दिया ना। आजकल तो टेस्ट भी अपने आप में एक बिजनेस है, नहीं भी प्रॉब्लम है तो चलो टेस्ट तो करवा लो। तो Angiogram करवाना से कुछ निकला तो नहीं, एंजियोप्लास्टी तो नहीं हुई है, हम्म, कोई इशू नहीं है उसमें। वो तो आप डॉक्टर के पास जाओगे तो वो तो कुछ ना कुछ तो टेस्ट करवाएगा ही। मगर वंस अगेन जैसे मैं कह रहा हूँ कि अगर आपके बॉडी में डिसऑर्डर हो जाता, ऑर्डर खराब हो जाता है, फंक्शनल ऑर्डर खराब हो जाता है, तो inability to maintain an order, ऐसी कंडीशन को हम थायराइड कहते हैं। तो वंस अगेन वही कहानी आ गई कि क्या आपका थायराइड टेस्ट हुआ, अगर हुआ है उसके बाद वेट बढ़ा, या वेट बढ़ा हुआ उसके बाद ये प्रॉब्लम आई, तो वेट बढ़ा हुआ उसके बाद प्रॉब्लम आई तो ये this is the right problem. कोई और कारण था उसके बाद में ये सारी प्रॉब्लम आई। आ, देखो एक और चीज है, ऑर्डर खराब होने के कारण टैकीकार्डिया ब्रेडिकार्डिया हो सकता है, थायराइड के केस में ये देखा जाता है, ठीक है, ऑर्डर खराब होने के कारण। दूसरा मेटाबॉलिक हेल्थ अगर आपका खराब होगा, जैसे diabetes हुई है उसके बाद में जाके प्रॉब्लम आई है, तो वेट के कारण diabetes हुई है तो आपको वेट कम करना पड़ेगा। Diabetes है और प्रॉब्लम आई है तो फिर diabetes ठीक करना पड़ेगा। तो जड़ पे जाके आपको देखना पड़ेगा कि किस वजह से वो प्रॉब्लम है आपके एक्सपीरियंस में। तो वो लोग जिनके एक्सपीरियंस में उनका वेट पहले से ही बढ़ा हुआ था और बाद में अलग-अलग प्रॉब्लम आई, तो ये this is the right course. और अगर ज्यादा कंफ्यूजन हो रहा है तो पुट डाउन योर नंबर, आपकी सारी प्रॉब्लम को एक बारी नोट डाउन करके फिर उस पर एनालिसिस कर लेंगे, हम्म, वो ज्यादा बेटर रहेगा।